Adsense Approval एक नए ब्लॉगर का ब्लॉग से अर्निंग करने का सबसे पहला टारगेट यही होता है कि वो जल्दी से जल्दी अपने ब्लॉग पे Adsense Approval ले ले और उसके बाद वो वहाँ पर उस एडसेंस से पैसा कमाना शुरू कर पाए। बट ये जो ब्लॉग स्टार्ट करने से लेके Adsense Approval तक की जर्नी है वो आज की डेट में बहुत ईजी नहीं है। बहुत सारे एडसेंस में एरर आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन है लोगों के एडसेंस से रिलेटेड। एंड लास्ट वीडियो जो मैंने माइक्रोनिश के ऊपर बनाई थी उसमें एक भाई ने एक ये कमेंट डाला था, एक लंबा चौड़ा कमेंट जिसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, काफ़ी सारे कॉमन डाउट जो कि एडसेंस से रिलेटेड आप लोगों के माइंड में आते हैं। तो मैंने सोचा एडसेंस के ऊपर एक complete video, complete kind of free course बना देते हैं जिसमें ए से लेके जेड तक आपकी एडसेंस की सारी क्वेरी मैं सॉल्व करूंगा, सारी क्वेरी के सॉल्यूशन आपको बताऊंगा, चाहे वो Policy Violation हो, चाहे वो Adsense Approval हो, चाहे वो मल्टीपल adsense account मैनेज करना हो, चाहे एडसेंस में कितनी वेबसाइट हम ऐड कर सकते हैं, एडसेंस को डिसेबल होने से कैसे बचाएं, मतलब सारी ए टू जेड चीज़ें तो मैं कवर करने की कोशिश करूंगा सारी चीज़ें। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपकी जो भी एडसेंस से रिलेटेड प्रॉब्लम है इस वीडियो में मोस्टली सारी की सारी कवर हो जाएंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार और वीडियो को लाइक कर देना। इतनी प्रीमियम क्वालिटी कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है तो नीचे लाइक का बटन है उसे तोड़ दो, फोड़ दो, मरोड़ दो, बस लाइक हो जाना चाहिए। एम करते हैं हज़ार लाइक का, मुझे पता है आप लोग कर दोगे। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन में ऑल दबा लेना ताकि जब भी, भी ऐसी नई प्रीमियम कंटेंट मैं इस चैनल पर लेके आऊँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए एंड आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाओ। तो चलिए वीडियो को एडसेंस फुल क्रैश कोर्स को हम स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। और भाई अगर आपका कोई भी डाउट है, हमने एक पावरफुल टेलीग्राम पे ब्लॉगिंग कम्युनिटी बना रखी है। अगर आपका कोई भी डाउट है ब्लॉगिंग से रिलेटेड या किसी चीज़ में फंस रहे हो, Adsense Approval नहीं मिल रहा, तो डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। वहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो आपको हेल्प करते हैं, आपके रिप्लाई करते हैं। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है तो वहाँ पे जाके आप पूछ सकते हो। इवन मैं भी वहाँ पर आपको रिप्लाई कर देता हूँ, आपको वहाँ पर अपनी प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हो वहाँ पर। तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, जाके ज्वाइन कर लो। एक भाई का एक कमेंट आया था जो कि मैंने आपको दिखाया। उसके बाद मैंने क्या करा, मैंने टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम ग्रुप में भी पोस्ट डाल दिया कि भाई एडसेंस से रिलेटेड आपके जो भी क्वेश्चन है, जो भी क्वेरी है, वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दो। और यूट्यूब पे भी कम्युनिटी पोस्ट डाली थी। उसके बाद जो भी सारे क्वेश्चंस आए वो सारे के सारे मैंने लिख लिए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ दस बारह पंद्रह सोलह क्वेश्चंस हैं जितने भी मुझे पूछे गए, मैं सारे के सारे का आंसर यहाँ पे इस एक वीडियो में देने वाला हूँ। एंड जहां तक हो सकेगा चीजें मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाऊंगा भी। तो सबसे पहला और सबसे मेन चीज आती है भाई, सबसे पहली चीज Adsense Approval कैसे लें। अब Adsense Approval का गाइस कोई बहुत बड़ी ट्रिक नहीं है, वही सेम चीज है। देखो एडसेंस एक कंपनी है, अगर आप एडसेंस की पॉलिसी को वॉयलेट नहीं करते तो आपको Adsense Approval लेने में कोई दिक्कत नहीं है। बट पॉलिसीज क्या है, अब हर कोई इतनी बड़ी एडसेंस की पॉलिसीज तो पढ़ नहीं सकता।
तो सिंपल से तीन चार चीजें जो Adsense Approval में आपको ध्यान रखनी है। तो आपको क्या करना है, अपने ब्लॉग पर कुछ बढ़िया कंटेंट आपको डालना है। अब 20 पोस्ट डालो, 25 डालो, 30 डालो, बट एटलीस्ट जो भी पोस्ट डाल रहे हो जब तक आपको Adsense Approval नहीं मिल जाता वो पोस्ट आप अपनी यूनिक रखो, जेन्युइन रखो, खुद से लिखो, कहीं से भी कॉपी पेस्ट मत करो, क्योंकि मोस्टली लोगों को Adsense Approval 90% आपके कंटेंट की वजह से ही मिलता है। तो कंटेंट पे मेन फोकस करो। उसके बाद जो भी इंपॉर्टेंट पेजेस है, about us, contact us, privacy policy, ये सारे पेजेस बनाओ। वेबसाइट का स्ट्रक्चर अच्छे से रखो, वेबसाइट पे बढ़िया थीम लगाओ, आपकी वेबसाइट ईजी टू नेविगेट होनी चाहिए। और ये सारी चीज़ें करने के बाद एडसेंस के लिए अप्लाई करते हो तो आपको अप्रूवल मिल जाता है। और यहाँ पर एक प्लस पॉइंट जो मैंने एक्सपीरियंस करा है, अगर आप अपनी वेबसाइट को ग्रो करने के बाद, मतलब आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक आने के बाद थोड़ा बहुत ट्रैफिक आए, उसके बाद एडसेंस के लिए अप्लाई करते हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको इजीली अप्रूवल मिल जाएगा। अब बहुत लोग बोलते हैं कि एडसेंस का ट्रैफिक से लेना देना नहीं है। हाँ, कोई लेना देना नहीं है, बट अगर आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक है तो आपको एक एडवांटेज मिल जाती है, प्लस पॉइंट मिल जाता है। आप सोच के देखो एडसेंस क्या है, वो एक कंपनी है, उसे भी पैसा कमाना है, तो वो पैसा कब कमाएगी, जब आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक होगा। तो आपकी वेबसाइट पर जब ट्रैफिक होगा, आप अप्लाई करोगे तो चांसेस आपकी वेबसाइट जल्दी अप्रूव हो जाएगी। अच्छा, अब यहाँ पर एक चीज और आती है, बहुत से लोग ये पूछते हैं कि भाई मैं कितनी पोस्ट डालूं, हमें Adsense Approval के लिए कितनी पोस्ट डालनी चाहिए। तो गाइस देखो, ऐसा कोई फिक्स भी नहीं है। बहुत लोग बोलते हैं कि भाई Adsense Approval मुझे 2 पोस्ट में मिल गया, बहुत बोलते 4 पोस्ट में मिल गया, बहुत बोलते भाई मुझे 25 में भी नहीं मिला, बहुत बोलते भाई मैंने 50 पोस्ट के बाद अप्रूवल मिला। सो गाइस देखो, ऐसा कोई फिक्स सिनेरियो नहीं है। आपको क्या करना है, जनरली एक आइडियल वर्ड काउंट बताऊं, एक आइडियल काउंट बताऊं, तो आप अपने वेबसाइट पे अगर हजार हजार वर्ड के आर्टिकल लिख रहे हो तो 20 से 25 आर्टिकल लिखो, देन अप्लाई कर दो। अब अगर आप अपनी वेबसाइट पे ऐसा कर रहे हो कि दो दो तीन तीन हज़ार वर्ड के कंटेंट लिख रहे हो, एक आर्टिकल लिख रहे हो, तो आप 10 पोस्ट के बाद अप्लाई कर दो। अगर आप अपनी वेबसाइट पर यहाँ पर छः छः आठ आठ हज़ार का एक आर्टिकल लिख रहे हो तो आप 4-5 पोस्ट के बाद भी अप्लाई कर सकते हो। तो वर्ड काउंट का और पोस्ट का ऐसा कोई फिक्स नहीं है, डिपेंड करता है कि किस तरीके का कितना यूनिक, कितना लंबा आर्टिकल लिख रहे हो, तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है और कंटेंट जेन्युइन पे आपको काम करना है। अब अगर मैं बात करूं प्रैक्टिकली की, तो मैंने एडसेंस पे ऑलरेडी 2-3 वीडियो बना रखी हैं। तो अगर आप यूट्यूब पे जाओगे और यूट्यूब पे सर्च करना Adsense approval blogging Q&A, तो यहाँ पर आपको ये एक वीडियो मिलेगी कि मैंने अपनी वेबसाइट पर सिर्फ 24 आवर्स में 9 पोस्ट के साथ कैसे Adsense Approval लिया था। वैसे तो मैंने जो आपको बताया यही सारी चीज़ें हैं, बट इस वीडियो को जाके देखोगे तो प्रैक्टिकली क्या क्या पोस्ट मैंने लिखी, कैसे लिखी, वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद Adsense Approval की जो प्रॉब्लम है वो हमारी हो गई सॉल्व।
अब जाते हैं दूसरी चीज़ में कि एडसेंस में जब आप अप्लाई करते हो तो आपको काफ़ी सारे एरर्स आते हैं कि आपका इस रीज़न की वजह से एरर हुआ है, इस रीज़न की वजह से आपका वेबसाइट रिजेक्ट हुई है। तो उसमें जो एक सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक रीज़न आता है Adsense Policy Voilation. तो इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। दूसरा जो क्वेश्चन आया था, सबसे ज़्यादा मुझे पूछा गया था कि भाई मैंने एडसेंस के लिए अप्लाई करा और एडसेंस ने रिजेक्ट कर दिया Policy Violation. अब भाई ये वाला जो एरर है, ये वाला जो रिजेक्शन का रीज़न है, ये सबसे खतरनाक और सबसे घटिया मैं बोल सकता हूँ एडसेंस का रीज़न है। अब क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि Policy Violation क्या है कि आपकी वेबसाइट एडसेंस की पॉलिसी को वॉयलेट कर रही है, एडसेंस की पॉलिसीज को आपने फॉलो नहीं करा, इसलिए आपकी वेबसाइट रिजेक्ट हो गई है। अब एडसेंस इसमें कोई रीज़न नहीं बताता है, तो इसी वजह से ये सबसे घटिया और सबसे गंदा और सबसे टाइम कंज्यूमिंग यहाँ पर एरर है, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। आपकी वेबसाइट ने जो भी आपने बनाई है उसमें 20-25 पोस्ट डाली है, कुछ भी रीज़न हो सकता है रिजेक्शन का। हो सकता है आपकी वेबसाइट में 100 इमेज है, 100 में से कोई एक इमेज है जो कि पॉलिसी वायलेट कर रही है, ऐसी इमेज है जो एडसेंस की पॉलिसी के खिलाफ है, इस वजह से रिजेक्ट हुआ है। हो सकता है आपकी 1000 पोस्ट में से या 25-30 पोस्ट में से कोई एक ऐसी पोस्ट है जो कि एडसेंस की पॉलिसी को रिजेक्ट कर रही है, एडसेंस की पॉलिसी के खिलाफ है। हो सकता है आपकी थीम में कोई ऐसी प्रॉब्लम हो, हो सकता है आपकी किसी पोस्ट के किसी पर्टिकुलर पैराग्राफ में कोई दिक्कत हो। तो भाई Policy Violation का ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है कि आपको क्लियरली पता नहीं है कि क्या Policy Violation हो रही है। अब अगर हम बात करें इसके सॉल्यूशन की, तो भाई इसके मेरे दिमाग में दो ही सॉल्यूशन आते हैं, एंड प्रैक्टिकली भी अगर मैं आपको बताना चाहूँ, देखो या तो आप अपनी वेबसाइट को पूरा यहाँ पर एनालाइज करो कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो एडसेंस की पॉलिसी के खिलाफ जा सकती हैं। जैसे कोई आपने थोड़ी वल्गर इमेज यूज़ कर ली, क्या फिर कोई ऐसा वर्ड यूज़ कर लिया, कोई ऐसी पोस्ट डाल ली जिन पे Adsense Approval नहीं देता, या फिर किसी ऐसी कैटेगरी पे आप काम कर रहे हो, तो सबसे पहले वो देखो। यहाँ पर आपको कंप्लीट एनालाइज करना पड़ेगा अपनी वेबसाइट का, एंड अपने थॉट के हिसाब से कि आपको क्या लगता है उसके हिसाब से काम करना पड़ेगा। अगर इससे नहीं होता है तो दूसरा सॉल्यूशन यही है कि आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट को बिल्कुल डिलीट करके बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करना पड़ेगा और वहां पर आपको एडसेंस की सारी पॉलिसीज को फॉलो करना पड़ेगा। तो यही दो सॉल्यूशन है। अब यहाँ पर कुछ चीजें हैं, अब Adsense Policy Violation के सॉल्यूशन में कुछ चीजें हैं कि कुछ कैटेगरी हैं जिनको आप यहाँ पर देख सकते हो कि उन कैटेगरीज पे काम नहीं करना, क्योंकि इन कैटेगरीज पे Policy Violation का इशू आता है। तो मैंने क्या करा था, मेरी भी एक वेबसाइट पे Policy Violation का इशू आया था, तो उसको मैंने सॉल्व करा और अप्रूवल लिया। उसके ऊपर मैंने प्रैक्टिकल वीडियो बना रखी है कि कौन सी वेबसाइट पे Policy Violation था, कौन सी पोस्ट की वजह से Policy Violation आया था। तो गूगल पे जाओगे, यूट्यूब पे जाओगे, आपको सर्च करना है Adsense Policy Violation blogging Q and A, and ऊपर टॉप में आपको मेरी ये वीडियो मिल जाएगी, how to fix policy violation on your website. इसमें मेरी एक लाइव वेबसाइट पे Policy Violation आया था, उसका मैंने सॉल्यूशन लाइव मैंने उस पर अप्रूवल लेके दिखाया था।
प्रैक्टिकल सॉल्यूशन है। तो वैसे तो जो चीज़ें मैंने बताई वही सारी चीज़ें आपको करनी है, बाकी अगर आपको प्रैक्टिकली देखना है कैसे करनी है तो इस वीडियो की तरफ आप जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें Adsense Approval में तीसरा रिजेक्शन आता है एडसेंस साइट नेविगेशन प्रॉब्लम। आपको एडसेंस में नेविगेशन प्रॉब्लम आता है, तो ये कोई बहुत बड़ा एरर नहीं है, बिल्कुल छोटा सा एरर है। अब नेविगेशन का मतलब क्या है कि आपकी वेबसाइट का जो स्ट्रक्चर है, जिस तरीके से आपने वेबसाइट डिज़ाइन करी है, उसमें यूज़र इजी टू नेविगेट नहीं कर पा रहा है। मैं आपको लाइव एग्जांपल के साथ बताता हूँ। जैसे for example mangesh bhardwaj dot com में ओपन कर लेता हूँ या फिर blogging QnA में ओपन कर लेता हूँ। मोस्टली नेविगेशन एरर वो आता है, वो आपके जो होम पेज है उसकी वजह से आता है कि आपका होम पेज का जो नेविगेशन मेन्यू है या जो मेन मेन्यू है वो आपने अच्छे से कस्टमाइज नहीं करा। अब इसमें दो तीन पॉइंट है। जैसे अगर मैं आपको mangesh bhardwaj का दिखाऊं तो ये मेरे मेन्यू है, ठीक है, ये नेविगेशन मेन्यू सारे मैंने अच्छे से लगाए हुए हैं, हर एक कैटेगरी को अच्छे से बताया हुआ है। कोई भी यूज़र आएगा तो वो एक से दो क्लिक में किसी भी कैटेगरी में किसी भी पोस्ट के लिए जा सकता है। बट अगर आपने ऐसा कुछ नेविगेशन मेन्यू बना दिया है अपनी वेबसाइट का अपने होम पेज पर जिसमें आपने कोई ऐसी कैटेगरी भी डाल दी है, फॉर एग्जाम्पल आपने 25 पोस्ट लिखी है, अब आपने वेबसाइट पे कैटेगरी बना दी 10 और 10 में से सिर्फ दो कैटेगरी में या तीन कैटेगरी में आपने वो सारी 25 पोस्ट डाल दी, बाकी की सात कैटेगरी खाली रह गई और आपने होम पेज के नेविगेशन मेन्यू पे 10 की 10 कैटेगरी लगा रखी है, जिसमें से दो कैटेगरी में तो आपकी 25 पोस्ट हैं, बाकी सात कैटेगरी आपकी खाली पड़ी हैं। तो ये एक एरर हो सकता है। दूसरी चीज़, अगर आपने कोई ऐसी थीम यूज़ करी है जिसकी वजह से यूज़र को आपका नेविगेशन मेन्यू नहीं मिल रहा है या फिर यूज़र ईजिली आपकी वेबसाइट के साथ इंटरेक्ट नहीं कर पा रहा है, वो आपकी कैटेगरीज को नहीं देख पा रहा है, वो आपकी पोस्ट पे अच्छे से नहीं पहुंच पा रहा है, तो भी ये नेविगेशन एरर आ सकता है। जैसे अगर आप देखोगे mangesh bhardwaj पर blogging QnA पर एक एक कैटेगरी को, एक एक ब्लॉग को मैंने अच्छे से डाल रखा, कोई भी यहाँ पर खाली कैटेगरी नहीं है। तो साइट नेविगेशन एरर में यही प्रॉब्लम आती है कि चेक करो आपकी वेबसाइट का जो नेविगेशन मेन्यू है, आपकी वेबसाइट का जो होम पेज है, आपकी वेबसाइट की जो पोस्ट है वो अच्छे से यहाँ पर मैनेज हो, अच्छे से कस्टमाइज हो। अगर थीम में प्रॉब्लम है तो थीम चेंज करो। अगर यूज़र आपकी वेबसाइट पर दो तीन क्लिक में आपकी कैटेगरीज में आपकी पोस्ट में पहुंच पा रहा है तो आपका नेविगेशन मेन्यू सही है। अगर ये एरर आ रहा है तो ये चीज़ें चेक करो और ट्राई करो आपके होम पेज पर या जो भी आपके मेन्यूज़ लगाए हैं उसमें कोई भी खाली कैटेगरी, ऐसी कैटेगरी ना डालो जिसमें कोई पोस्ट ही नहीं है। अगर आपने 25 पोस्ट तीन कैटेगरी में डाली तो होम पेज पर सिर्फ तीन ही कैटेगरी लगाओ। ऐसा नहीं है कि 10 कैटेगरी लगाओगे तो आपका जल्दी अप्रूवल होगा या जल्दी आपकी वेबसाइट बड़ी दिखेगी। वो आपका नेगेटिव पॉइंट जाएगा कि भाई कैटेगरी तो 10 लगा रखी है लेकिन पोस्ट सिर्फ तीन कैटेगरी में। तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेविगेशन मेन्यू कोई बहुत बड़ा एरर नहीं है, उसका यही सिंपल सा सॉल्यूशन है। अपनी वेबसाइट के होम पेज को सुधारो, उसका नेविगेशन ईजी टू यूज़ बनाओ, तो आपका ये एरर सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद अगले एरर की बात करें, साइट कांट बी रीच। तो ये एक बहुत छोटा सा एरर है।
कई बार क्या होता है, आपने वेबसाइट बनाई और वेबसाइट अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, वेबसाइट अभी मतलब आप उस पर काम कर रहे हो, अभी आपने वर्डप्रेस सेटअप नहीं करा या फिर एसएसएल एक्टिवेट नहीं करा है या फिर एचटीटीपीएस का एरर है, तो और लोग ये बहुत कम एरर आता है और ये इसलिए ही आता है क्योंकि आपकी वेबसाइट अभी पूरी तरीके से सेटअप नहीं है, आपने Adsense Approval के लिए डाल दिया। तो ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से अपनी वेबसाइट पे 20-25 पोस्ट डालो, एक महीना आराम से लो, वेबसाइट पे एसएसएल एक्टिवेट करो, एचटीटीपीएस करो, जो भी इंपॉर्टेंट प्लगइन्स है आप सर्च कंसोल में सबमिट करो, उसके बाद साइट मैप सबमिट करो, पूरा एक महीना लेके वेबसाइट को कंप्लीट सेटअप करके उसके बाद वेबसाइट को अप्रूवल के लिए डालो, ये साइट कांट रीच वाला एरर भी नहीं आएगा। ठीक है, जो नेक्स्ट एरर है वो भी एक काफ़ी पॉपुलर कह लो या कि बहुत ज़्यादा आता है Adsense Approval में error, already having an existing account. आपके पास ऑलरेडी एक Adsense Account है या फिर आपने कभी पहले बनाया है और आप एक और नया Adsense Account बनाना चाह रहे हो, लेकिन जब आप अपने नए जीमेल से, नए नाम से, नए एड्रेस से बनाते हो फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है already have an existing account का। एडसेंस आपको बोलता है या तो उस अकाउंट पे आप काम करो या फिर उसको आप क्लोज करो। तो ये भी एक काफ़ी आने वाला रीज़न है। तो भाई इसका सॉल्यूशन क्या है? देखो, already have an existing account का एरर कैसे आता है, गूगल एडसेंस आपको कैसे ट्रैक करता है, तो यहाँ पर कुछ चीज़ें जैसे फॉर एग्जांपल या तो आप सेम नाम यूज़ कर रहे हो या फिर आप सेम एड्रेस यूज़ कर रहे हो या फिर सेम मोबाइल। मोस्टली जो 90% केसेस में होता है कि आपका मोबाइल नंबर या फिर जीमेल आईडी कहीं ना कहीं उस नए वाले जीमेल अकाउंट से कनेक्ट होता है। अब वो कैसे होता है? अब आप में से काफ़ी लोग पूछते हैं कि भाई मैंने तो बिल्कुल नए डिवाइस में जाके, नए ब्राउज़र में जाके नई जीमेल आईडी बनाई, नए फ़ोन नंबर से बनाया, लेकिन फिर भी मेरा यहाँ पर Already Existing Account का एरर आ गया। तो भाई कहीं ना कहीं जो आपका पुराना अकाउंट है या जो पुराने नंबर से जो Adsense Account लिंक है उसको कहीं ना कहीं लोग क्या करते हैं, जब आप नई जीमेल आईडी बनाते हो तो उसमें रिकवरी फ़ोन नंबर डालते हो या रिकवरी ईमेल एड्रेस डालते हो, तो मोस्टली क्या करते हैं, जो आपकी ऑलरेडी आईडी होती है पुरानी वाली जीमेल आईडी को डाल देते हैं, पुराने नंबर को डाल देते हैं जिनसे एडसेंस ऑलरेडी लिंक होता है, एंड वहां से कहीं ना कहीं वो ट्रैक कर लेता है कि आपका Already Existing Account है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है? देखो, अगर आपका ऑलरेडी एक जीमेल अकाउंट है, एक Adsense Account है जिससे फ़ोन नंबर लिंक है, जिससे जीमेल आईडी लिंक है, आपको दूसरा बताना है, तो कुछ चीज़ें आप ध्यान में रखो। सबसे पहले एक सेफर साइड पे रहने के लिए बिल्कुल नए डिवाइस से जिसमें आपका कोई एडसेंस लॉगिन ना हो, कोई जीमेल आईडी लॉगिन ना हो, बिल्कुल नए डिवाइस से, नए लैपटॉप से, नए पीसी पे वहाँ पे जाओ, वहाँ पे अपना एक नया जीमेल आईडी क्रिएट करो, बिल्कुल फ्रेश, नए फ़ोन नंबर से लिंक करना, वो फ़ोन नंबर नहीं होना चाहिए जो आपका पुराना वाला है।
बिल्कुल, या फिर उससे कोई मैच होता हुआ फ़ोन नंबर नहीं होना चाहिए, रिकवरी ईमेल नहीं होना चाहिए। अब कई लोग ये भी करते हैं, जो पुराना वाला adsense account है उसमें आपने कोई और फ़ोन नंबर दे रखा होता है एंड उस फ़ोन नंबर से आप नई जीमेल आईडी बनाते हो, तो वो कहीं ना कहीं इंटरकनेक्ट हो जाते हैं, देन आपको Already Existing का अकाउंट आता है। तो इसका सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है, आपको कंप्लीटली सारी चीज़ें डिस्कनेक्ट कर देनी है। एक तरीके से बिल्कुल नई डिटेल होनी चाहिए, नया जीमेल आईडी होना चाहिए, नया रिकवरी फ़ोन नंबर होना चाहिए, नया रिकवरी जीमेल आईडी होनी चाहिए, नया एड्रेस होना चाहिए, नया नाम होना चाहिए, ठीक है। तो इसका यही सॉल्यूशन है कि कंप्लीटली फ्रेश करो, कुछ भी आपसे इंटरकनेक्टेड नहीं होना चाहिए, फ्रेश डिवाइस से करो। तो इसका सॉल्यूशन ये है। और अगर आप YouTube पे जाके सर्च करोगे, इसके ऊपर प्रैक्टिकल वीडियो भी मैंने बना रखी है कि आपके पास Already Existing Account का एरर मैंने कैसे फिक्स करा था अपनी वेबसाइट के लिए। तो उसके लिए भी YouTube पे जाना, already AdSense account blogging Q and A search करना, आपको मेरी ये वाली वीडियो मिल जाएगी। इस पर जाके आप प्रैक्टिकली भी देख सकते हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट एरर की। तो ये जो तीन एरर है, AdSense under construction, AdSense low value content और एडसेंस स्क्रैप कंटेंट, ये तीनों काइंड ऑफ एक तरीके के ये एरर है, तीनों आपके कंटेंट से रिलेटेड है, जैसा कि नाम से समझ में आ रहा होगा। सबसे पहली तो अंडर कंस्ट्रक्शन वाला सिंपल है कि आप अपनी वेबसाइट पर अभी काम कर रहे हो। अब बहुत लोग क्या करते हैं, डोमेन खरीदा, होस्टिंग से कनेक्ट करा, जीमेल आईडी से कनेक्ट करा, गूगल सर्च कंसोल पर सबमिट करा और अप्रूवल के लिए भेज दिया। ना बंदे ने वेबसाइट पे कंटेंट डाला है, ना उसने उस वेबसाइट को कस्टमाइज करा है, ना वेबसाइट को अच्छे से यहाँ पे सर्च कंसोल में सबमिट करा और एडसेंस के लिए भेज दिया। तो नई आधी अधूरी वेबसाइट को भेजोगे तो अंडर कंस्ट्रक्शन का एरर आएगा। तो मेक श्योर आप अपनी वेबसाइट को 15 दिन, 20 दिन, एक महीने टाइम देके कंप्लीट बना के फिर आप अप्रूवल के लिए भेजो। उसके बाद एडसेंस लो कंटेंट और एडसेंस क्रैप कंटेंट, जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, आपकी वेबसाइट पर ऐसा कंटेंट आप डाल रहे हो जो कि बहुत ज़्यादा अवेलेबल है इंटरनेट पर। आ, कई लोग क्या करते हैं, एक ही चीज़ एक ही कैटेगरी को पकड़ के उसी पर धनाधन कंटेंट डालते रहते हैं। तो ऐसा कंटेंट जिसको बहुत लोगों ने डाला हुआ है, वहीं से आप कहीं से वहीं से पढ़ के आप खुद की लैंग्वेज में लिख दे रहे हो, आप समझ रहे हो आपने यूनिक लिखा है, बट वो ऑलरेडी कंटेंट बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, आपने कहीं से कॉपी पेस्ट करा है तो वो स्क्रैप कंटेंट में आ जाएगा, लो वैल्यू कंटेंट में आ जाएगा। अगर आपने ऐसा कंटेंट डाला अपनी वेबसाइट पर जिसमें हर आर्टिकल में आप 100-200 वर्ड के आर्टिकल ही लिख रहे हो, तो वो लो वैल्यू कंटेंट में आ जाएगा, क्योंकि कंटेंट में कोई वैल्यू नहीं है, 100-200 में आप क्या ही लिखोगे। तो ये सारी चीज़ें कंटेंट से रिलेटेड चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि मेक श्योर आप जो भी चीज़ें लिख रहे हो खुद से लिख रहे हो, मेक श्योर जो भी चीज़ें आप कर रहे हो खुद से लिख रहे हो, बिना कहीं और से कॉपी करे लिख रहे हो, कहीं और से आपने ट्रांसलेट नहीं करा है, कहीं और से आपने स्पिन नहीं करा है। Quality content, in depth content, लंबा आर्टिकल लिखो, लॉन्ग आर्टिकल लिखो, ताकि आपको ये तीनों एरर ना आए। तो गाइज ये तो थी हमारी मेन एरर। अब इसके बाद नीचे आते हैं कुछ क्वेश्चंस जो कि कमेंट बॉक्स में, जैसा कि मैंने बताया था कम्युनिटी पोस्ट में भी लोगों ने पूछे थे, टेलीग्राम चैनल में भी पूछे थे। तो ये सारे क्वेश्चंस जो भी आप नीचे देख रहे हो ये सारे मैंने कमेंट बॉक्स से ही उठाए हैं और इन सब का अब हम आंसर देने वाले एडसेंस से रिलेटेड। तो चलिए अब इनकी बारी है जो कि आप में से सबसे ज़्यादा पूछे गए क्वेश्चंस है। तो भाई यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन है कि एक एड्रेस पर कितने adsense account हम ले सकते हैं, उस एड्रेस पर जितने लोग रह रहे हैं क्या सभी लोगों के नाम से adsense account बना सकते हैं क्या? तो ये kind of multiple AdSense account कैसे मैनेज करें। या अब गाइस देखो एडसेंस क्या बोलता है कि एक बंदे का एक ही यहाँ पर adsense account हो सकता है। अब भाई मेरी फैमिली में मान लो पांच बंदे हैं तो पांच बंदों के पांच adsense account तो हो ही सकते हैं। मेरे नाम पे एक, मेरी बहन के नाम पे एक, मेरे भाई के नाम पे एक, मेरी मम्मी के नाम पे एक, मेरे पापा के नाम पे एक। अब यहाँ पर एक प्रो टिप भी मैं आपको देने वाला हूँ। तो अगर सीधा सीधा आंसर दूं तो एक एड्रेस पर जितने भी लोग रह रहे हैं उन सभी के नाम से आप यहाँ पर adsense account बना सकते हो। जैसे फैमिली में पांच मेंबर हैं तो पांचों के नाम से आप यहाँ पर adsense account बना सकते हो। अब इसके बाद इसके कंटिन्यूएशन में कि उसी पांचों बंदों में हम सेम एड्रेस यूज करेंगे, तो भाई ऑब्वियस सी बात है सेम एड्रेस। अब एक फैमिली में पांच जने रह रहे हैं तो पांच जने एक ही एड्रेस पे तो रहेंगे। अब ये चीज़ तो गूगल एडसेंस को भी पता है कि भाई एक फैमिली में एक बंदा तो रहेगा नहीं, जितने भी पांच सात रहेंगे उनका सेम एड्रेस ही होगा। तो हाँ सेम एड्रेस भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर प्रो टिप ये है, जब भी भी आप अपने फैमिली में किसी और का adsense account बना रहे हो सेम नाम यूज़ मत करना। जैसे मेरा नाम mangesh है, बहन का नाम कुछ और है, तो मैं बहन के नाम से बनाऊंगा तो उसके नाम से बनाऊंगा, उसकी डिटेल फिल करूंगा, बट एड्रेस तो हमारा सेम रहेगा। प्रो टिप ये है कि आप एड्रेस में हल्का फुल्का चेंज कर सकते हो। कैसे? फॉर एग्जाम्पल मैंने जो मेरे नाम पे adsense account बनाया हुआ उसमें मान लो मेरा एड्रेस है गली number this this, house number ABC और ये कॉलोनी और नई दिल्ली तेईस, ठीक है, ये मेरा एड्रेस है। अब सेम एड्रेस मेरी बहन के नाम पे बनाऊंगा तब जाएगा, या मम्मी के नाम पे पापा के नाम पे बनाऊंगा तब जाएगा, लेकिन उसमें मैं क्या कर सकता हूँ, थोड़े से चेंज कर सकता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा घर थर्ड फ्लोर पे है, तो मैं क्या करूँगा, house number ABC third floor, गली नंबर इतना, ये कॉलोनी और नई दिल्ली इतना, थोड़ा सा चेंज हो गया। तो यहाँ पर एक सेफर साइड पे आप रह सकते हो कि बिल्कुल सेम नहीं होगा। और थोड़े से जब आप तीसरे नाम पे बनाने जाओगे तो और थोड़ा चेंजेस कर दो कि भाई ABC colony this this number, कोई नियर बाय लैंडमार्क डाल दो कि near ABC mother dairy या नियर मेट्रो स्टेशन। तो उस तरीके से एड्रेस में थोड़ा बहुत चेंज कर दो ताकि जो थोड़ा बहुत बहुत कम चांसेस हैं आपका सेम Already Account होने का वो भी इशू ना आए। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीटली क्लियर। उसके बाद भाई ने पूछा है adsense account बनाने के बाद बैंक अकाउंट जिस नाम से एडसेंस बनाया उसी का बैंक अकाउंट जरूरी है क्या? तो यानी कि जैसे मैंने mangesh के नाम से adsense account बनाया तो उसमें मेरा ही बैंक अकाउंट ऐड होना ज़रूरी है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप किसी का भी बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हो। एडसेंस अकाउंट आपके नाम पे आप अपने मम्मी का, पापा का, भाई का, बहन का, चाचा का, ताई का, ताऊ का, दूर वाले दादा का, किसी का भी बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर एक चीज़ भाई ने ये तो पूछा, इसके साथ में एक और क्वेश्चन है कि हम एक बैंक अकाउंट एक bank account multiple AdSense account में यूज़ कर सकते हैं या नहीं। तो भाई देखो, इसको मैं यूज़ करने के लिए मना करता हूँ कि जैसे मान लो मेरा अकाउंट है, पापा का अकाउंट है, मम्मी के नाम से अकाउंट है, तीनों में मैं अपना एक ही बैंक अकाउंट ऐड कर दूं तो भाई मत करो, डिसेबल होने के चांसेस है। अब क्या है, पेमेंट तो सबकी 21 तारीख को ही रिलीज हो रही है। अब सेम डे पे एक ही बैंक अकाउंट में तीन पेमेंट आएंगी एडसेंस से ही, तो यहाँ पर आपका ट्रैक होने के चांसेस है कि भाई ये बंदा तो एक ही बंदा है, ये Multiple Account मैनेज कर रहा है और एक ही बैंक अकाउंट में ले रहा है। तो ये गलती मत करना, सेम बैंक अकाउंट को मल्टीपल बैंक्स में ऐड मत करना। मैंने आज तक नहीं करा है और ना मैं किसी को सजेस्ट करता हूँ। ट्राई करो, आप मम्मी का है तो मम्मी का बैंक अकाउंट ऐड कर दो, पापा का है तो पापा का कर दो, या फिर एक बैंक अकाउंट दो तीन अकाउंट में या किसी में भी एक से ज़्यादा में ऐड मत करना, ठीक है। उसके बाद भाई ने पूछा घर के हर व्यक्ति के नाम पे एडसेंस अकाउंट बना सकते हैं, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया है, बिल्कुल बना सकते हो। दस लोग हैं तो दस एडसेंस अकाउंट आप बना सकते हो सेम एड्रेस पर। उसके बाद पूछा है एक ही एडसेंस पर कितनी वेबसाइट जोड़ सकते हैं, अगर जोड़ सकते हैं तो क्या वो सेफ होंगी। अब भाई देखो, ऐसी कोई लिमिट तो नहीं है, एक एडसेंस अकाउंट में आप पाँच, दस, बीस, पचास, सौ वेबसाइट तक भी जोड़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट अगर बात करूँ सेफ है तो मेरे हिसाब से सेफ नहीं है। अब सेफ क्यों नहीं है, आपने एक वेबसाइट में, एक एडसेंस अकाउंट में मान लो पांच वेबसाइट आपने जोड़ी हुई है, पांच में से किसी एक वेबसाइट के ऊपर एडसेंस डिसेबल हुआ तो उन बाकी चार वेबसाइट के ऊपर भी एडसेंस डिसेबल हो जाएगा। तो अगर आप ऐसे काम कर रहे हो कि आपके पंद्रह, बीस, पच्चीस या उससे ज़्यादा ब्लॉग हैं तो आप ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट ट्राई करो तीन, चार या पाँच से ज़्यादा वेबसाइट आप एक एडसेंस अकाउंट में ऐड ना करो, और वो भी ऐसी वेबसाइट ऐड करना जो कि सिमिलर काइंड ऑफ हो, अलग अलग निश की, अलग अलग एरिया की, अलग अलग कैटेगरी की आप ऐड मत करना। अगर थोड़ा बहुत रेलिवेंट है उस तरीके की ऐड करना, और यहाँ पर पाँच से ज़्यादा मत करना, मैं तो कहता हूँ तीन से ज़्यादा मत ही करना, क्योंकि रिस्क वही है कि अगर एक पे भी डिसेबल हुआ तो सारी वेबसाइट पे डिसेबल हो जाएगा। तो वो रिस्क लेने से अच्छा है आप अलग अलग एडसेंस अकाउंट बनाओ एंड उनमें आप अपनी वेबसाइट को लगाओ। अच्छा, एक और टिप मैं यहाँ पर देना चाहूँगा, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि जब आप एक एडसेंस में तीन, चार या पाँच से ज़्यादा वेबसाइट आप ऐड करते हो तो जो उनका सीपीसी है, रेवेन्यू भी थोड़ा फ़र्क पड़ता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने खुद एक्सपीरियंस करा हुआ है। मैंने एक एडसेंस अकाउंट में चार वेबसाइट ऐड करी थी, जब उसमें सिर्फ दो वेबसाइट ऐड थी, अच्छा खासा मेरे को बहुत अच्छा सीपीसी मिल रहा था। बट जैसे ही मैंने तीन वेबसाइट और ऐड करी, सीपीसी मेरा कम होने लग गया। तो वो कहीं मिला जुला आपको सीपीसी रेवेन्यू देता है। तो वो चीज़ भी आप एक तरीके से मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है, हो सकता है आपके साथ ना हुआ, तो ये चीज़ भी आप मेरी तरफ से एक नॉलेज है, एक टिप है जो कि मैं शेयर करना चाहूँगा।
उसके बाद भाई ने पूछा है, घर में बड़े लोग जिनका वोटिंग आईडी बहुत पुराना है, ब्लैक एंड वाइट, क्या उसके रूप में लगा सकते हैं? मोबाइल से पैन कार्ड बनाते हैं तो क्या वो यूज़ कर सकते हैं आईडी प्रूफ के लिए? भाई देखो, वोटिंग आईडी तो मैं मेरे को नहीं पता, मैंने यूज़ नहीं करा, बट हाँ पैन कार्ड आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो। मैंने भी पैन कार्ड के थ्रू ही अपना वेरीफाई कराया था। उसके बाद है एक मोबाइल नंबर से कितने Adsense Approval बना सकते हैं? तो भाई एक मोबाइल नंबर से एक ही Adsense Approval बनेगा, आप मल्टीपल बनाओगे तो वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग वाला एरर आ जाएगा एंड आपका नहीं बनेगा। तो एक मोबाइल से एक ही Adsense Approval बनेगा। एक जीमेल से कितने एडसेंस बना सकते, वही सेम आंसर है, एक जीमेल से एक ही Adsense Approval आपका बनेगा। अब उसके बाद भाई ने पूछा, बहुत सारे ब्लॉगर यूट्यूबर बोलते हैं कि उन्होंने 60-70 वेबसाइट बनाई हुई हैं, तो वो इतने सारे एडसेंस कैसे नाम से, किस नाम से बनाते हैं, किसके नाम से? तो अगेन भाई इसका वही सॉल्यूशन है, जैसे 60-70 वेबसाइट है तो वो अपने फैमिली मेम्बर्स के नाम से, दोस्त के नाम से Adsense Approval बना के रखते हैं एंड एक Adsense Approval में वही जैसा मैंने बोला 3 4 5 वेबसाइट वो मैनेज करते हैं। 5 से ज़्यादा करते होंगे तो उसका सिंपल सा यही फंड है कि वो ऐसे कर लेते होंगे, जो एक Adsense Approval होगा उसमें सारी जेन्युइन वेबसाइट जिन पे वो जेन्युइन तरीके से काम करते होंगे वो रखते होंगे, जिसमें थोड़ा इधर उधर का काम करते होंगे, इलीगल काम करते होंगे वो दूसरे में रखते होंगे। तो इस तरीके से मैनेज करते होंगे। मल्टीपल Adsense Approval बनाना नाम के, भाई के, चाचा के, ताऊ के, दादी के, दादे के, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो इजीली मैनेज हो जाता है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है AdSense legit tip for full scratch to end process, तो ये मैंने कंप्लीटली बना दिया। उसके बाद भाई ने बोला है वेबसाइट बनाने से Adsense Approval लेने तक डिटेल वीडियो। तो भाई ये पॉसिबल नहीं है कि मैं लाइव आपके सामने एक वेबसाइट बनाऊं, उस पर सारी चीज़ें आपको करके दिखाऊं, Adsense Approval लेके दिखाऊं, तो वो थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है। बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, हर एक स्टेप की मुझे हर दिन वीडियो बनानी पड़ेगी, वो इतना हेक्टिक हो जाएगा, वो पॉसिबल नहीं है, तो इसको हम नहीं कर सकते। बाकी जितने भी क्वेश्चंस थे मैंने आपको एडसेंस से रिलेटेड सारे कंप्लीटली इस वीडियो में बता दिए हैं। आई होप वीडियो पसंद आई होगी, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। अब भी, भी कोई डाउट बचा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा। तो वीडियो को लाइक कर देना इतनी प्रीमियम वैल्यू के लिए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun.